उस क्लास में लगबख 40 स्टुडेंट बैठेते हैं अचानक एक स्टुडेंट खड़ा हुआ और उसने बहुत घवराते वे प्रफेसर से कहा सर मेरे पिताजी ने मेरे इस बर्थडे पर मुझे बहुत कीमती घड़ी गिफ्ट में दी थी सर वो घड़ी अभी किसी ने चुरा ली तो प्रफेसर ने अच्रत से कहा अभी कैसे चुरा लेगा बोले सर अभी जो पांच मिनट का ब्रेक हुआ था उसमें मैं अपनी घड़ी अपने टेबल पर रखके गया था और उसके बाद से वो घड़ी नहीं मिल रही है प्रफेसर ने कहा उसके बाद कोई भी इस क्लास से गया और आया नहीं है इसका मतलब जिसने भी घड़ी उठाई है वो इसी क्लास में प्रफेसर के मन में विचार आया कि इन लोगों को एक दूसरे के बारे में पता नहीं लगना चीए कि किसने घड़ी चुरी कि और प्रफेसर ने कहा सब लोग अपनी अपनी आख में काली पट्टी बांदा और सब ने काली पट्टी आब आद ली लाइन से खड़े हो गए प्रफेसर ने एके करके सब को यूँ हाथ लगाना शुरू किया और उस लड़के की चेब में घड़ी मिल भी प्रफेसर ने चुप चप घड़ी निकाली घड़ी निकाल के जो मालिक था मुस्कुराते वे उसके हाथ में दे दी और क्लास नॉर्मल चलने लगी किसी को नहीं पता चला अगले दो-तीन दिन तक वो लड़का घबराता रहा हडबराता रहा भैभीत रहा उसको डर था मेरी बात आज खुल जाएगी मेरा राज आज खुल जाएगा लेकिन किसी को पता नहीं चला दिरे दिरे वो सब कॉलेज से निकल गए बहुत साल बाद अब वो लड़का जिस आप से बात कहना चाहता हूं प्रफिसर ने कहा बोलो उसने कहा सर मेरे जीवन पर आपका बहुत बड़ा करज है यदि आज मैं जिन्दा हूं तो आपके कारण है प्रफिसर ने बोला ऐसा क्यों उसने खा सर आपको याद नहीं होगा एक बर आपकी क्लास में घड़ी चोरी ओर आपने सब की जेब चेक के थी और मेरी जेब से घड़ी मिली ती लेकिन सब आपने उस दिन वह बात किसी से नहीं ज़ती है लेकिन फिर भी आपने मेरा अपमानने किया आज मैं जहां भी हूं सरूस लेशन की वज़े से मैं यह दी जिन्दा हूं सर तो आपकी और प्रोफिसर कहता है अच्छा वो तुम थे क्या तो लड़के ने अच्रस से का मतलब बोले उस दिन मैंने तुम सब के आखे तो बंग कर कि हो या मैं किसी के साथ दुर्वयार करूँ यह सुनते ही वो लड़का जो अब एक नामी इंडस्ट्रियलिस्ट था उसकी आखों में आसु आ गया और वो प्रोफिसर के गले लगके दो मिनट तक बतर है यही तो अधवुत मानता है किसी की गलती पता चलते वे भी माफ कर किसी को इग्नोर कर देना उसको उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट बचाने का मौका दे देना पता होते वे भी कि यह कल्परिट है उस वक्त जाने देना ताकि उसको सुधरने का आउसर मिल सके अपना चेहरा उचा करके चलने का आउसर मिल सके आज की इस यूग में जा हर व्यक्त किसी ने कسी की गलती ढून रहा है परिवार में माबाप की गलती भाई की गलती जीवन साती की गलती ofis में बौस की गलती कलिकस की गलती कुछ ़र नहीं हुआ तो देश की गलती समाच की गलती राजनीती की गलती थो newer game thus है ऐसे में क्या हमको ऐसे लोग नहीं चीह जो एक दूसरे को माफ कर सके माफ करना और माफी मांगना एक आयर नहीं कर सकते हैं यह शक्तिशाली लोगों को काम है साथियों इस कहानी ने मुझे इतना इंस्पायर किया एक प्रॉफिसर जो यह भी नहीजाता कि उसका स्टुडेंट किसी और की बी नजरों से गिरे क्या एसे लोगों की समाज की तर्षन जहां पर हम लोगों की गलतिया वने के बावजूत उनको इंसान मानके उनको मिट्टी का पुत्रा मानके उनको माफ कर सके हमारे भाई से गलती हुई हमारे पाइटनर से गलती हुई, हमारे जीवन साती से गलती हुई, हमारे किसी और फैमली मेंबर से गलती हुई, रिलेटिव से गलती हुई, कलीक से गलती हुई, महले में, कॉलोनी में, स्ट्रीट में रहने वाले किसी से गलती हुई, समाज की किसी अंग से गलती हुई, एक दो बा मान बचाने का मौका देना मानता है